Hi guys, welcome you all once again. So आज के इस वीडियो में हम लोग Arduino ऊनो बोर्ड के ओवरव्यू को देखेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है तो आप एक बार उसको ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने Arduino की पूरी हिस्ट्री को कवर किया है। बेसिकली मैंने उसमें बताया है कि Arduino को क्यों डेवलप किया गया, कहाँ इसका डेवलपमेंट हुआ और कब इसका डेवलपमेंट हुआ, और उसमें मैंने आपको ये भी बताया है कि करंटली मार्केट में कौन-कौन से Arduino बोर्ड्स अवेलेबल हैं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में हम लोग Arduino ऊनो के बारे में ही बात करने वाले हैं, क्योंकि अभी हम लोग इस बोर्ड में ही काम करने वाले हैं। तो देखते हैं इस बोर्ड के बारे में हम लोग। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों के दो अलग-अलग ऊनो बोर्ड्स हैं और दोनों के फीचर्स की अगर आप बात करें तो दोनों एक ही चीज़ है, बट अगर आप इसके अंदर के हार्डवेयर कंपोनेंट्स की बात करें तो दोनों में आप लोगों को कुछ चेंजेस नज़र आ सकते हैं। और ये चेंजेस बेसिकली इसीलिए पॉसिबल हैं क्योंकि हम लोगों का जो Arduino है वो एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, तो सर्किट डिज़ाइनर अपने रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंगली यहाँ पर कुछ चेंजेस अगर करना चाहे तो कर सकता है। इनके अलावा आप लोगों को ऊनो के और भी बोर्ड्स दिख सकते हैं, बट आप लोगों को वहाँ पर ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एट लास्ट आप लोगों के जो फीचर्स हैं वो हमेशा सेम ही रहेंगे। हाँ, यहाँ पर कुछ बहुत कंपोनेंट्स आप लोगों को ऊपर नीचे दिख सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर किसी एक बोर्ड के फीचर्स को समझ लेते हैं। सो, फिलहाल मेरे पास यही बोर्ड अवेलेबल है, तो वन बाय वन इसके फीचर्स को हम लोग समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी अपने इस बोर्ड को पावर अप करने की। तो उसके लिए हम लोगों के पास यहाँ पर एक डीसी पावर जैक अवेलेबल है और इसमें आप लोग 7 से लेकर 12 वोल्ट की डीसी को दे सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आप अपने इस बोर्ड को प्रोग्राम करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को इसको अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना पड़ेगा और कनेक्शन के लिए आप लोगों के पास यहाँ पर USB B port available है। इसके बाद आप लोगों के पास यहाँ पर एक रीसेट बटन होगा। ये बेसिकली आपके Microcontroller को रीसेट करने के काम आता है। नेक्स्ट, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो सबसे पहले आपको एच सी एल और एस डी ए पिन मिलेंगी। ये बेसिकली आपका I2C प्रोटोकॉल है। I2C बेसिकली एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होता है, इसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। तो एच सी एल आप लोगों का यहाँ पर सीरियल क्लॉक है और एस डी ए आपका सीरियल डेटा है। नेक्स्ट, आप लोगों के पास यहाँ पर एनालॉग रेफरेंस वोल्टेज है। ये बेसिकली आपके ADC के साथ यूज़ होगी, तो जब हम ADC यूज़ करेंगे तब इसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट, आपके पास यहाँ पर ये ग्राउंड पिन है। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर 0 से लेके 13 तक टोटल 14 डिजिटल पिन्स हैं। डिजिटल पिन्स का मतलब ये है कि यहाँ पर आपका जो सिग्नल होगा वो डिस्क्रीट टाइप का होगा, मतलब कि यहाँ पर आपको या फिर ज़ीरो मिलेगा या फिर वन मिलेगा। ज़ीरो का मतलब लो है और वन का मतलब हाई है। ओके, सो ये जो आपकी 14 पिन्स होती हैं ये मल्टीप्लेक्स्ड होती हैं, मतलब कि यहाँ पर आप मल्टीपल फंक्शंस किसी एक पर्टिकुलर पिन से कर सकते हैं। तो सारे पिन्स आप लोगों के यहाँ पर मल्टीप्लेक्स्ड नहीं है, बट यहाँ पर आप देख पाएंगे most of the pins multiplexed ही हैं। सो वन बाय वन इन पिन्स को हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे pin number three, pin number five, pin number six, nine, ten और इलेवन जो है उनके पास में कुछ एक ऐसा साइन बना हुआ है। तो ये साइन बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है कि इन पिन्स में आप लोग पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड सिग्नल को भी जनरेट कर सकते हैं। पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन क्या होता है, इसका यूज़ क्या होता है, इसके बारे में भी हम आगे डिस्कशन करेंगे। फिलहाल आप लोगों को एक ओवरव्यू इसका लेना है। नेक्स्ट हम लोगों का पिन नंबर ज़ीरो और वन जो है वो डिजिटल पिन्स तो हैं ही, साथ में आप लोगों को यहाँ पर टी एक्स और आर एक्स भी लिखा हुआ मिलेगा। तो ये बेसिकली आपका UART प्रोटोकॉल है। जैसे आप लोगों का यहाँ पर I2C प्रोटोकॉल था, UART भी एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, तो इसके बारे में फिर हम आगे कभी देखेंगे। नेक्स्ट हम लोगों का जो पिन नंबर टू है वो डिजिटल पिन तो है ही, साथ में यहाँ पर आप चाहें तो एक्सटर्नल इंटरप्ट सोर्स ज़ीरो को भी कनेक्ट कर सकते हैं। सिमिलरली पिन नंबर थ्री आपका डिजिटल होने के साथ साथ वहाँ पर आपका पल्स विड्थ मॉड्यूलेटेड सिग्नल मिलता है और साथ में यहाँ पर आप लोग एक्सटर्नल इंटरप्ट सोर्स वन को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को बेसिकली दो एक्सटर्नल इंटरप्ट सोर्सेज मिलते हैं। इंटरप्ट क्या होता है वो सारी चीज़ें हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे। इसके बाद आप लोगों का पिन नंबर जो फोर है वो डिजिटल पिन है, ये डेडिकेटेड पिन है, ये आपका मल्टीप्लेक्स नहीं है, ये आपका सिर्फ as a digital pin he use होगा। इसके बाद अगर आप बात करें पिन नंबर फाइव और सिक्स, तो ये आप लोगों की डिजिटल पिन्स हैं और साथ में आप लोगों को यहाँ पर पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन भी मिल जाएगा। सिमिलरली आपका जो डिजिटल पिन नंबर सेवन है और जो एट है ये आपका डेडिकेटेड डिजिटल पिन्स हैं। इसके बाद पिन नंबर जो नाइन है वहाँ पर आप लोगों को डिजिटल इनपुट आउटपुट के साथ में पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन भी मिल जाएगा। और लास्ट में अगर आप बात करें पिन नंबर टेन से पिन नंबर थर्टीन की, तो ये डिजिटल पिन्स होने के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को SPI प्रोटोकॉल मिल जाता है। SPI प्रोटोकॉल भी आपका I2C और UART की तरह ही एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है और इसमें बेसिकली आप लोगों की चार पिन्स होती हैं, जो कि आपका SCK है, जो कि आपका क्लॉक है, इसके बाद आपका MISO है that is master in slave out, और साथ में आपका MOSI है that is master out slave in, और आपका ये चिप सिलेक्शन है। तो ये आप लोगों का SPI प्रोटोकॉल के लिए यूज़ होता है। और इसमें आपका जो टेन और इलेवन नंबर पिन्स हैं इसमें SPI डिजिटल के साथ साथ पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद हम लोगों के पास ए ज़ीरो से लेके ए फाइव तक टोटल सिक्स एनालॉग पिन्स होती हैं।
और यहाँ पर जो भी आपका इनपुट होगा वो एनालॉग नेचर का होगा, मतलब कि वो आपका टाइम के साथ वेरी करेगा। डिजिटल के केस में क्या था आप लोगों का, या फिर ज़ीरो या फिर वन मिलता था, या फिर आप कह सकते हैं ज़ीरो या फाइव वोल्ट ही मिलता था। बट एनालॉग के केस में आप लोगों का जो ये इनपुट होगा वो ज़ीरो से लेके फाइव के बीच में कहीं भी लाई कर सकता है। और यहाँ पर आप लोगों का जो ए फोर और ए फाइव नंबर पिन है वो मल्टीप्लेक्स्ड है, मतलब कि यहाँ पर आपका मल्टीपल फंक्शन आप कर सकते हैं। यहाँ पर ये एनालॉग पिन तो है ही, साथ में आप लोगों को यहाँ पर I2C protocol भी मिल जाता है। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर कुछ पावर पिन्स हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर वी इन मिलेगा। यहाँ पर अगर आप चाहें तो इस बोर्ड को वी इन पिन से भी पावर अप कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को 7 से 12 वोल्ट के बीच में इनपुट अपने वी इन को देना पड़ेगा। नेक्स्ट आप लोगों के पास यहाँ पर ग्राउंड पिन्स हैं और इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर 5 वोल्ट का आउटपुट या फिर इनपुट पिन है, मतलब कि यहाँ पर से आप 5 वोल्ट लेना चाहें तो ले सकते हैं। और इसके बाद आप लोगों के पास यहाँ पर एक 3.3 वोल्ट का आउटपुट पिन है और यहाँ पर आपको जो करंट मिलेगी वो 30 मिली एम्पेयर मिलेगी। नेक्स्ट आपका यहाँ पर रिसेट बटन के साथ साथ आपको रिसेट इनपुट के लिए पिन भी मिल जाएगी। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर input output reference voltage pin होती है और इस पिन को बेसिकली हम लोग शील्ड के साथ यूज़ करते हैं। बेसिकली ये पिन हम लोगों के शील्ड को बताती है कि आप लोगों का जो ये बोर्ड है वो किस वोल्टेज पे ऑपरेट हो रहा है। तो फिलहाल हम लोगों का ये जो ऊनो बोर्ड है वो 5 वोल्ट पे ऑपरेट होता है, तो आप लोगों को यहाँ पर जो आउटपुट है वो 5 वोल्ट ही मिलेगा। अगर आप बात करें किसी दूसरे कंट्रोलर की, अगर वो 3.3 वोल्ट पे ऑपरेट होगा तो आप लोगों को उस केस में 3.3 वोल्ट ही यहाँ पर मिलेगा। इस बोर्ड में यहाँ पर 5 वोल्ट लिखा हुआ है, बट कुछ केसेस में आप लोगों को यहाँ पर 5 वोल्ट की जगह आई ओ आर ई एफ लिखा हुआ मिलेगा। तो दोनों एक ही चीज़ हैं, आपको ज़्यादा यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो इसके बाद और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पाएंगे ये हम लोगों का Atmega three two eight microcontroller है और यही हम लोगों के ऊनो बोर्ड का ब्रेन है। नेक्स्ट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये हम लोगों का C H three four zero G है। ये बेसिकली आपका U S B to serial converter है, मतलब कि आपका जो भी कंप्यूटर से डेटा आएगा उसको हम लोगों को सीरियली ट्रांसमिट करना होता है अपने कंट्रोलर के लिए। तो ये चीज़ हम लोगों का C H three four zero G करता है। नेक्स्ट हम लोगों के पास यहाँ पर L M three five eight है। ये बेसिकली आपका ऑटो पावर सिलेक्शन के लिए होता है। यहाँ पर हम लोगों के पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि आप लोग power supply V in pin में दें और दूसरा ये है कि आप लोग डीसी पावर जैक के थ्रू पावर दें। तो बेसिकली इन दोनों में से क्या चीज़ आपका सेलेक्ट होगी वो हम लोगों का एल एम थ्री फाइव एट के थ्रू डिफाइन होगा। ओके, इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये हम लोगों का ISCP है। ये बेसिकली एक SPI प्रोटोकॉल ही है जिसके थ्रू हम लोग अपने कंट्रोलर को प्रोग्राम कर सकते हैं। वैसे तो कंट्रोलर में हम लोगों का इनबिल्ट बूट लोडर होता है, बट बाय the way अगर कभी वो बूट लोडर आपका ख़राब हो जाए, करप्ट हो जाए, तो आप लोगों के पास ऑप्शन है कि आप लोग इस प्रोटोकॉल के थ्रू भी अपने कंट्रोलर को प्रोग्राम कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों के पास यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर आपके कुछ वोल्टेज रेगुलेटर्स लगे हैं, कुछ क्रिस्टल आप लोगों के यहाँ पर लगे हैं, बहुत सारे कैपेसिटर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर हम लोगों के पास मेनली ये एक एलईडी है। ये एलईडी आप लोगों का बिल्ट इन होती है पिन नंबर 13 से, ये आप लोग याद रखिएगा। आप लोगों की ये जो एलईडी है ये डिजिटल पिन नंबर 13 से इंटरनली कनेक्टेड है। इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर और भी एलईडीज़ होंगे, जैसे टी एक्स पिन के लिए आप लोगों के पास है, आर एक्स पिन के लिए यहाँ पर एलईडी है, और ये एलईडी आप लोगों का रिप्रेजेंट कर रही है कि आप लोगों का जो कंट्रोलर है वो ऑन स्टेट में है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर अवेलेबल होती हैं। इसके बाद आप लोगों को ऊनो के कुछ ऐसे बोर्ड्स भी दिख सकते हैं, बट आपके फीचर्स हमेशा सेम रहेंगे। कुछ आप लोगों का हार्डवेयर कंपोनेंट्स में चेंजेस हो सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप लोगों का Atmega16 U2 हम लोग यूज़ कर रहे हैं as a USB to serial converter, but आपके फीचर्स हमेशा सेम ही रहने वाले हैं। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।